जबर्पूर के गड़ा थाना अंत्रगत बेदी नगर इलाके में वे जुबान जानवरो संग हुई कुरूरता कैमरे में कैद हो गई है जहां एक शक्स ने सड़क किनारे सो रहे एक शवान के बच्चे के उपर कार चड़ा दी जिसमें नन्ही शवान की मौके पर मौत हो गई जिस पर एक एनिमल संस्था ने कार ड्राइवर के खिलाफ पश्यू कुरूरता अधिनियम के तहट पुलिस में मामला दर्ज कराया है दरसल जवलपुर में वेलफेर एनिमल सोसाइटी की एक सदस्य अंचुना पांडे ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है कि स्ट्रीट डॉग के शवान को नरेंदरपास सिंग ने जान बूच कर शवान पर अपनी कार चड़ाई है इसलिए उस पर कठोर कारिवाई होनी चाहिए जो वीडियो सामने आया है उसमें आरोपी कार बिल्कुल आराम से चलाता हुआ नजर आ रहा है संस्था के मुताबिक जस्समें हादसा हुआ वहाँ कोई मौजूद नहीं था वहीं पता करने पर उन्होंने कहा कि फुटपात शवानों केस तोने के लिए नहीं है फिल्हाल पोलिस ने शवान के बच्चे का पोस्ट माटम करा दिया है और अब पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद कारिवाई की जाएगी फिल्हाल आरोपी ड्राइवर पोलिस की गिरफ्त से बाहर है अब पोस्ट माटम के लिए लेकर आए हुए कल तक में रिपोर्ट मिल जाएगी तो देखते फर आगे क्या एक्शन होगा है यह स्टेय डॉगे वहां पे इसके मतलब रोट के डॉगे वहां के लोग इनको खाना खिलाते हैं हमारा एक लुमें एंजियो है जुल्पर आनिमल वेल्पर साइटी तो हम इनके लिए ही काम करते हैं आपका सब नम अंकिता पान्ये कि अवारा कुट्ट्र के उपर किसी गाली ने चढ़ाने के बाद आज पीम हुगा है उस जोग का क्या है तुरह मामना एक महिला है अंकिता पान्ये सिविल लाइन छेत्र की वो काई उन्होंने आगे लिके अभिदंदिया है कि बेधी नगर में कोई अपने आसपास की हर छोटी बड़ी ख़बर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोप्रियर्स न्यूज़ को बैटनरी डाक्टर के पास उसके लिए लाज के लिए बेजा दिया है अपने आसपास की हर छोटी बड़ी ख़बर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोप्रियर्स न्यूज़ को बैल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999